देव भूमी उत्तराखंड के रुद्र प्रयाग जिले में मन्दाकिनी के तट पर थित्र के दारनाथ जहां का कंकर कंकर शंकर की महिमा का गान करता है जहां की वायू में अध्यात्म है जो युगों-युगों से मानव की आस्था का केंद्र रहा है हर साल जिसने लाखों लोगों को मोक्ष का वर्दान दिया है वो किदारनाथ शिव के द्वादश ज्योतिर लिंगों में से एक है पौरानिक आख्यान के अनुसार ये मंदिर महाभारत काल में बनाया गया महाभारत के युद में कौर्वों का वत करने के बाद पांडवों में अपरात पोत की भावना घर कर गई ऐसे में श्रीकृष्ण ने उन्हें भगवान शंकर की शरण में हिमाले जानी को कहा उसके बाद पांडवों लोग यहां आए यहां आने के बाद उन्होंने देखा कोई जीव जन तो कुछ भी नहीं था लेकिन कुछ भैंस उनको दिकाई दिये पांडवों के समझ में आया ने कि अब श्यूजी का दर्सन हमें कहां से होगा तब उनको ग्यान हुआ हमारे श्यूजी का एक दूसरा नाम पशुपतिनात भी है तो उन्होंने सोचा हो सकता है कि श्यूजी इन्हें पशुव में होगा जो भैंस देवाँ पर तो उस भैंस को उन्होंने सपर्स करने लगे एक बैस उसको उनको स्पर्श करने नहीं दिया तब उनने सुझा कि एही भोगवान बोले नात है यह सुझ करके उसको पकड़ने के लिए दोड़ पड़े भैस आगे दोड़ता रहा और पांडो लोग पीछे दोड़ते रहे कुछ दूर जाने के बाद भैस जमीन में गुशने लग गया तब तक पांडो ने जाकर के भैस के जो पिछले बाग है उसको स्पर्श कर लिया स्पर्श करते ही शिव जी उनको जोतर लिंग रूप में पांडो उनको दर्शन दिया है शिव जी ने पांडवों के द्रढ़ इच्छा शक्ती देखते हुए उन्हें समस्त पापों से मुक्त कर दिया इस बीच भैसे का सिर नेपाल के काठ मांडू के पशुपतिनाथ में निकला बाद में किदारनाथ और पशुपतिनाथ दोनों स्थान शिव के जियोतिर लिंगों के तौर पर प्रसिद्ध हुए जहां किदारनाथ में आज उस भैसे के कूबढ़ की पूजा की जाती है तो पशुपतिनाथ में भैसे के सिर का पूजन होता है किदारनाथ मंदिर के कपाठ अक्षे त्रितिया से लेकर दीपावली के बाद भया दूच तक के लिए खुलते हैं और फिर वर्ष के अन्य भाग के लिए प्रतिकूल मौसन के कारण बंद कर दिये जाते हैं दीपावली के बाद जो भया दू जाता है उस दिन निस्षित रूप से भगवान केदारनाथ जी का शिवा समाधी पूजन करने के पश्चाद छे मेने के लिए कपाठ बंद किये जाते हैं क्योंकि हमारी शास्त्रों में लिखा है केदार अरिश्वर की पूजा छे मेने नर लोग करते हैं छे मेने देवता लोग करते हैं इसलिए ये विदान है, केदारनाति का शिवाले, छे मेने कुला रहता है, छे मेने देवताओं के लिए फुजा करने के लिए छोड़ दिया जाता है। शास्त्र कहते हैं कि केदारनाति यात्रा के विचार करने मात्र से व्यक्ति पुने का भागी बन जाता है। गर में काता कि मैं जाओंगा नहीं जा पाया। उसका भी उद्धार हो जाता है। सन दो हजार तेरह में आई प्रलयकारी बाढ़ में किदारनात सहित पूरी घाटी को तहस नहस करके रख दिया। केवल मनुश्य ही नहीं हर जीव जन्तो इससे प्रभावित हुआ। पर ये मंदिर उस भीशन आपदा के बीच भी अचल अडिग खड़ा रहा। उस विनाशकारी प्रलयके दो साल बाद आज इस मंदिर के आसपास के खित्र को फिर से विक्सित किया जा रहा है। जिससे आने वाले वर्षों में ये यात्रा और भी सुरक्षित वस्सरल बनाई जा सके। किदानात में उत्ताखन के लोगों की इच्छा शक्ती का प्रतीक है जो बदलाव आया है जो कुछ करशके हैं और एक साल में आप और बड़ा बदलाव देखेंगे और 2017 तक आप ये देखेंगे कि पूरे अधुत रूप में भगवान शिव जो है सुन्दरतम रूप में य ताकि फिर से कोई आपदा शिव की भक्ती में विग्न ना डाल सके